नमस्कार, करंट न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं अमृत उपाध्याय। सबसे पहले पिछले एक सप्ताह की हेडलाइंस पर डालते हैं नजर। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जारी की Global Gender Gap Report 2021। भारत को 28 पायदानों का नुकसान। 156 देशों के लिए जारी इंडेक्स में भारत 140वें पायदान पर। केंद्र की देश के प्रत्येक भूखंड के लिए 14 अंकों की पहचान संख्या जारी करने की योजना। Digital India land record modernisation programme का अगला चरण है यह पहचान संख्या। राजस्व रिकॉर्ड और बैंक रिकॉर्ड के साथ भी एकीकृत होगा भूमि रिकॉर्ड। महिला अफसरों को परमानेंट कमीशन की मांग पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला। दो महीने के भीतर महिला अधिकारियों को स्थायी कमीशन देने का निर्देश। कोर्ट ने परमानेंट कमीशन के लिए बनाए गए मेडिकल फिटनेस मापदंड को बताया मनमाना और तर्कहीन। कोविड की दूसरी लहर को रोकने के लिए राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के लिए फाइव फोल्ड रणनीति। रणनीति में टेस्टिंग की प्रक्रिया में तेजी लाने, आइसोलेशन और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग को बढ़ावा देने पर जोर। लोगों को कोविड अप्रोप्रिएट व्यवहार अपनाने का सुझाव। और आईयूसीएन ने अफ्रीकी वन हाथियों को घोषित किया गंभीर संकटाग्रस्त। पिछले 31 सालों में अफ्रीकी वन हाथियों की आबादी में छियासी फीसदी की कमी की खबर। पृथ्वी पर सबसे बड़े भू जानवर हैं अफ्रीकी हाथी। बुलेटिन में खबरों की शुरुआत करें उससे पहले आप सबके लिए एक जरूरी सूचना। दिल्ली सरकार द्वारा अनुमति नहीं मिलने की वजह से दृष्टि की दिल्ली शाखा पर 8 अप्रैल से शुरू होने वाला फाउंडेशन 36 बैच अपने तय समय पर शुरू नहीं हो पा रहा है। विद्यार्थियों की सुविधा के लिए दृष्टि प्रबंधन ने तय किया है कि यदि निकट भविष्य में प्रशासन से कक्षाओं की अनुमति नहीं मिलती है तो अप्रैल माह में ही विद्यार्थियों के लिए लाइव ऑनलाइन बैच की शुरुआत की जाएगी। कक्षाओं की अनुमति मिलते ही इस ऑनलाइन बैच को ऑफलाइन बैच में बदल दिया जाएगा। इस दौरान जिन सेगमेंट्स की कक्षाएं ऑनलाइन मोड में हो चुकी होंगी उन्हें विद्यार्थियों की मांग के अनुसार किसी अन्य ऑफलाइन बैच में करने की अनुमति दी जाएगी। आइए अब खबरों की शुरुआत करते हैं। बीते दिनों वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने Global Gender Gap Report 2021 जारी की। रिपोर्ट को 156 देशों के लिए जारी किया गया था। इसमें भारत को 140वें पायदान पर रखा गया है। रिपोर्ट में पहले स्थान पर आइसलैंड रहा तो वहीं अंतिम पायदान पर अफगानिस्तान को रखा गया है। क्षेत्रवार देखें तो दक्षिण एशिया सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले क्षेत्रों में से एक है। वहीं दक्षिण एशिया में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले देशों में भारत तीसरे स्थान पर है। भारत से बेकार प्रदर्शन केवल पाकिस्तान यानी एक पॉइंट के साथ और अफगानिस्तान यानी एक सौ छप्पन पॉइंट के साथ है। भारत के इस साल की रैंकिंग में पिछली बार की तुलना में 28 पायदानों का नुकसान हुआ है। गौरतलब है कि पिछली बार एक सौ तिरपन देशों की सूची में भारत का 112वां स्थान था। आपको बता दें कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स को बनाने के लिए चार आयामों को आधार बनाया जाता है। इसमें आर्थिक भागीदारी और अवसर, शैक्षिक योग्यता, स्वास्थ्य एवं उत्तरजीविता और राजनीतिक सशक्तिकरण को शामिल किया गया है। जहां राजनीतिक सशक्तिकरण के मामले में भारत को इक्यावनवां स्थान मिला है, वहीं स्वास्थ्य एवं उत्तरजीविता के मामले में इसे एक सौ पचपनवें स्थान पर रखा गया है। शैक्षिक योग्यता में भारत को 114वें तो आर्थिक भागीदारी और अवसर में एक सौ इक्यावनवें स्थान पर रखा गया है। केंद्र की योजना एक साल के भीतर देश के प्रत्येक भूखंड को 14 अंकों की पहचान संख्या जारी करने की है। बाद में इस भूमि रिकॉर्ड को राजस्व रिकॉर्ड और बैंक रिकॉर्ड के साथ भी एकीकृत किया जाएगा। इस भूमि रिकॉर्ड को आधार संख्या के साथ भी जोड़ने की योजना है, जो कि स्वैच्छिक होगी। गौरतलब है कि ULPIN यानी the unique land parcel identification number योजना को इस साल 10 राज्यों में शुरू किया गया है। इसे मार्च 2022 तक देश भर में लागू किया जाएगा। यूएल पिन के द्वारा विशिष्ट रूप से भूमि के हर खंड की पहचान की जाएगी। इसके द्वारा भूमि में होने वाली धोखाधड़ी के मामलों को रोका जा सकता है। दरअसल ग्रामीण भारत के उन इलाकों में जहां भूमि रिकॉर्ड पुराना है, अक्सर भूमि विवाद देखे जाते हैं। यूएल पिन को देशांतर और अक्षांश निर्देशांक के आधार पर बनाया जाएगा। आपको बता दें कि यूएल पिन DILRMP यानी digital India land record modernisation programme का अगला चरण है। DILRMP को 2008 में शुरू किया गया। इसके तहत NGDRS यानी national generic document registration system, UL pin code को लैंड रिकॉर्ड से जोड़ने आदि को शामिल किया गया है। इसे पूरा करने की समय सीमा 2023-24 तक निर्धारित है। DILRMP के अगले चरण में बैंकों के साथ भूमि रिकॉर्ड को भी लिंक किया जाएगा। हाल ही में कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय ने क्रिप्टो करेंसी को लेकर पहली बार निर्देश जारी किए। इसके मुताबिक देश की सभी कंपनियों को अपने बैलेंस शीट में क्रिप्टो करेंसी या वर्चुअल करेंसी में हुए सौदे का विवरण देना जरूरी कर दिया गया है। यह विवरण कंपनियों को रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के साथ दाखिल अपने वित्तीय विवरणों में देना होगा। इस नियम को आगामी वित्तीय वर्ष से लागू किया जाना है। दरअसल हाल के समय में कुछ स्टार्टअप्स ने अपने कर्मचारियों को उनके वेतन का कुछ हिस्सा क्रिप्टो करेंसी के रूप में देना शुरू किया है। इसी के बाद मंत्रालय ने यह दिशा निर्देश जारी किया। इन नए निर्देशों के मुताबिक कंपनियों को क्रिप्टो करेंसी या वर्चुअल करेंसी से जुड़ी लेन देन पर होने वाले लाभ या हानि का खुलासा करना होगा। इसके अलावा किसी भी व्यक्ति से क्रिप्टो करेंसी या वर्चुअल करेंसी में ट्रेडिंग या निवेश करने के लिए अगर कोई डिपॉजिट या एडवांस लिया गया है तो उसका भी ब्यौरा देना होगा।
गौरतलब है कि भारत में शुरुआत से आरबीआई या सरकार का रुख निजी क्रिप्टो करेंसी को बैन करने का रहा है। सरकार ने अभी crypto currency and regulation of official digital currency bill 2021 पेश किया है। इस बिल का मकसद सभी निजी क्रिप्टो करेंसी को प्रतिबंधित करना है। इसके अलावा इसका एक मकसद भारत की आधिकारिक डिजिटल मुद्रा के लिए कानूनी ढांचा तैयार करना है। हाल ही में सेबी यानी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड ने बिजनेस सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग के लिए नई जरूरतों को पेश करने का फैसला किया। ये रिपोर्ट सूचीबद्ध संस्थाओं द्वारा पेश की जाती हैं। इस नई रिपोर्ट को business responsibility and sustainability report नाम दिया गया है। यह अभी की बिजनेस रिस्पॉन्सिबिलिटी रिपोर्ट का स्थान लेगी। रेगुलेटर के मुताबिक वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए स्वैच्छिक आधार पर रिपोर्टिंग के लिए और वित्त वर्ष 2022-23 से अनिवार्य आधार पर business responsibility and sustainability report शीर्ष 1000 सूचीबद्ध संस्थाओं पर लागू होगी। नियामक के मुताबिक जिन मामलों में कंपनियों की बोर्ड बैठकें एक से ज्यादा दिनों के लिए आयोजित की जाती हैं, उनमें वित्तीय परिणामों का खुलासा बोर्ड बैठक के आखिर के 30 मिनट के भीतर किया जाएगा। सेबी ने यह भी कहा है कि जब कंपनियां विश्लेषक या निवेशक की बैठक करती हैं तो इस तरह की बैठकों की ऑडियो या वीडियो रिकॉर्डिंग उनकी वेबसाइट और एक्सचेंज पर अगले कारोबारी दिन से पहले यानी 24 घंटों के भीतर जो भी पहले हो उसमें साझा की जानी चाहिए। इसके अलावा कंपनियों को पांच कार्य दिवसों के भीतर इस तरह की बैठकों के लिखित टेपों का खुलासा करना होगा। आपको बता दें कि business responsibility and sustainability report पर्यावरण, सामाजिक और शासन के दृष्टिकोण पर आधारित है। इसका मकसद व्यवसायों को अपने हितधारकों के साथ अधिक सार्थक रूप से संलग्न करने में सक्षम बनाना है। यह व्यवसायों को विनियामक वित्तीय अनुपालन करने और उनके सामाजिक व पर्यावरणीय प्रभावों पर रिपोर्ट करने के लिए प्रोत्साहित करेगा। विश्व बैंक ने हाल ही में World Development Report 2021 data for better lives का प्रकाशन किया। रिपोर्ट की माने तो ज्यादातर देशों ने एक खुली डेटा नीति से किनारा कर लिया है। रिपोर्ट ने पाया है कि निम्न आय वाले देशों में शामिल केवल 11 फीसदी देश लगातार लाइसेंस श्रेणी के जरिए अपने ओपन डेटा स्रोतों का उपयोग करते हैं। निम्न और मध्यम आय वाले देशों के लिए यह दर 19 फीसदी थी, जबकि उच्च मध्यम आय वाले देशों के लिए 22 और उच्च आय वाले देशों के लिए 44 फीसदी थी। रिपोर्ट के मुताबिक सार्वजनिक हित के डेटा को न्यायसंगत और सतत विकास हासिल करने वाले संसाधन के रूप में संरक्षित किया जाना चाहिए। रिपोर्ट ने सार्वजनिक हितों के लिए एकत्रित डेटा की महत्ता बढ़ाने के लिए कुछ पहलुओं की ओर इशारा किया है। इसके मुताबिक सेवा वितरण में सुधार और दुर्लभ संसाधनों को प्राथमिकता देने की जरूरत है। साथ ही सरकारों को जवाबदेह बनाने और व्यक्तियों को सशक्त बनाने की भी बात कही गई है। विश्व बैंक द्वारा वैश्विक गरीबी के आकलन पर चिंता व्यक्त की गई है, जो गरीबी पर भारत में डेटा के अभाव के कारण विषम स्थिति पैदा करता है। रिपोर्ट की माने तो भारत एसडीजी संकेतकों में से महज चौवन पर ध्यान देता है। हालांकि कुल मॉनिटर किए गए संकेतकों की संख्या बढ़ गई है और भारत ने अपनी ट्रैकिंग सूची में चार संकेतकों को हटा दिए हैं।
भारतीय सेना और नौसेना में महिला अफसरों को परमानेंट कमीशन की मांग पर सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाया। दायर याचिका में शॉर्ट सर्विस कमीशन महिलाओं को परमानेंट कमीशन देने की मांग की गई थी। अदालत ने निर्देश देते हुए दो महीने के भीतर इन महिला अधिकारियों को स्थायी कमीशन देने की बात कही है। कोर्ट ने परमानेंट कमीशन के लिए बनाए गए मेडिकल फिटनेस मापदंड को मनमाना और तर्कहीन बताया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सेना द्वारा अपनाए गए मूल्यांकन मापदंड महिलाओं के खिलाफ व्यवस्थित रूप से भेदभावकारी हैं। लिहाजा कोर्ट ने चिकित्सा आधार पर खारिज होने वाले अफसरों पर एक महीने के भीतर पुनर्विचार करने और दो महीने के भीतर कमीशन देने की बात कही। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और एम आर शाह की पीठ ने माना कि सेना के मूल्यांकन का पैटर्न प्रभावी रूप से महिलाओं को स्थायी कमीशन से बाहर कर रहा है। गौरतलब है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐतिहासिक फैसले में फरवरी 2020 में सरकार को निर्देश दिया था कि शॉर्ट सर्विस महिला अधिकारियों को सेना में परमानेंट कमीशन देने की व्यवस्था को सुनिश्चित किया जाए। इसमें कमांड पोस्टिंग को भी शामिल करने की बात कही गई थी, लेकिन जिन लोगों को चयन प्रक्रिया में यह अनुमति नहीं दी गई थी, उन्होंने सेना द्वारा अपनाए गए मानदंडों में खामियों की ओर इशारा करते हुए शीर्ष अदालत का रुख किया था। बीते दिनों केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने 12 राज्यों के शीर्ष अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की। बैठक हालिया समय में कोरोना वायरस के मामलों में तेजी से हो रही वृद्धि को ध्यान में रखते हुए की गई थी। इसमें महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा, तमिलनाडु, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश आदि के अधिकारियों ने हिस्सा लिया। महामारी के प्रभावी नियंत्रण और प्रबंधन के लिए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए फाइव फोल्ड रणनीति रखी गई है। साथ ही इसमें आरटीपीसीआर परीक्षणों की हिस्सेदारी को बढ़ाते हुए सत्तर फीसदी रखने को कहा गया है, जबकि रैपिड एंटीजन टेस्ट को महज स्क्रीनिंग टूल के रूप में ही प्रयोग करने की बात कही गई है। दूसरी रणनीति के रूप में संक्रमित लोगों के आइसोलेशन और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग को बढ़ावा देने की बात रखी गई है। इसमें शुरुआती बहत्तर घंटों में किसी रोगी के औसतन 30 नजदीकी संपर्कों का पता लगाने, उनका परीक्षण करने और उन्हें आइसोलेट करने की सलाह दी गई है। तीसरी रणनीति में सार्वजनिक और निजी स्वास्थ्य सेवा संसाधनों का री इन्विगोरेशन यानी पुनः प्रवर्तन करने की जरूरत को शामिल किया गया है। इसमें सार्वजनिक और निजी अस्पताल के बुनियादी ढांचे को मजबूत करने की बात कही गई है। साथ ही हेल्थ केयर कार्यकर्ताओं को फिर से एनर्जेटिक और संगठित करने पर जोर दिया गया है। चौथी रणनीति में कोविड अप्रोप्रिएट व्यवहार को फिर से अपनाने का सुझाव दिया गया है। इनका भीड़ भाड़ वाले स्थानों जैसे कि बाजारों, अंतर्राज्यीय बस स्टैंड्स, स्कूलों, कॉलेजों, रेलवे स्टेशन आदि पर खास ध्यान देने की जरूरत बताई गई है। अंतिम रणनीति टीकाकरण को लेकर रही। बैठक में उन जगहों पर टीकाकरण बढ़ाने की खासा जरूरत बताई गई है जहां पर कोरोना के मामलों में तेजी से वृद्धि देखी जा रही है।
सुप्रीम कोर्ट ने पेड़ों की कटाई के नियम तय करने के लिए एक समिति का गठन किया है। इस सात सदस्यीय विशेषज्ञ समिति की अध्यक्षता एम के रंजीत सिंह ज्वाला करेंगे। रंजीत सिंह ज्वाला एक वन्य जीव विशेषज्ञ हैं और भारतीय वन्य जीव ट्रस्ट के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। समिति का कार्य विकासात्मक परियोजनाओं के लिए पेड़ काटने से जुड़े नीतिगत दिशा निर्देशों की सिफारिश करना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला पश्चिम बंगाल की कुछ परियोजनाओं में पेड़ों की कटाई को लेकर आई याचिका के आधार पर लिया है। पश्चिम बंगाल की इन परियोजनाओं में 150 साल तक की उम्र के पेड़ों की कटाई से संबंधित मामलों को उठाया गया था। दरअसल सुप्रीम कोर्ट का मानना है कि कुछ पेड़ ऐतिहासिक पेड़ होते हैं, इनके नुकसान को प्रतिपूरक वनीकरण के जरिए नहीं चुकाया जा सकता। इस मुद्दे पर कोर्ट का एक दूसरा पहलू प्रकृति के संरक्षण का रहा। कोर्ट की माने तो विकास को प्रकृति के संरक्षण के साथ लेकर चलना जरूरी है। सुप्रीम कोर्ट का मानना है कि पेड़ों की कटाई के उचित मुआवजे के आकलन में उसका पर्यावरण पर पड़ने वाले प्रभाव को जोड़ना भी जरूरी है। इसके तहत उस पेड़ की आयु, ऑक्सीजन उत्सर्जन और कार्बन सिंक की क्षमता, मिट्टी का संरक्षण, वनस्पतियों व जीवों का संरक्षण और पारिस्थितिक अखंडता में इसकी भूमिका को शामिल किया जाना चाहिए। पंद्रहवें वित्त आयोग के चेयरमैन एन के सिंह ने हाल ही में स्वास्थ्य को संविधान की राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में शामिल करने की जरूरत बताई। उन्होंने मौजूदा कोविड महामारी को स्वास्थ्य को समवर्ती सूची का विषय बनाने का बेहतर समय बताया। 2025 तक स्वास्थ्य खर्चों को जीडीपी के ढाई फीसदी तक बढ़ाने की योजना पर उन्होंने यह बात कही। प्राथमिक स्वास्थ्य सेवा को सभी राज्यों की एक मौलिक प्रतिबद्धता बताते हुए उन्होंने कहा कि इन्हें स्वास्थ्य सेवा पर होने वाले खर्च का कम से कम दो तिहाई हिस्सा आवंटित किया जाना चाहिए। साथ ही उन्होंने स्वास्थ्य क्षेत्र में डीएफआई यानी डेवलपमेंटल फाइनेंस इंस्टीट्यूशन स्थापित करने की भी बात कही। इसका मकसद टीयर टू और टीयर थ्री शहरों में स्वास्थ्य सेवा की पहुंच को सुनिश्चित करना है। ये संस्थान वित्तीय के साथ साथ विभिन्न क्षेत्रों को तकनीकी सहायता भी मुहैया कराएंगे। आपको बता दें कि भारतीय संविधान की अनुसूची सात में संघ, राज्य और समवर्ती सूची की चर्चा की गई है। इसके तहत सार्वजनिक स्वास्थ्य को राज्य सूची का विषय माना गया है। राज्य सूची में छठे नंबर पर सार्वजनिक स्वास्थ्य को स्वच्छता के साथ रखा गया है। सामान्य स्थिति में इस तरह के विषयों पर राज्य सरकारें कानून बनाती हैं। पिछले दिनों इलेक्टोरल बॉन्ड पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना अहम फैसला दिया। कोर्ट ने इन बॉन्ड्स की बिक्री पर रोक लगाने से मना कर दिया है। गौरतलब है कि कुछ दिनों पहले कोर्ट में एक याचिका दायर कर हालिया विधानसभा चुनावों के मद्देनजर इन बॉन्ड्स की बिक्री पर रोक की अपील की गई थी। यह याचिका एक NGO association for democratic reforms ने दायर की थी। एनजीओ ने इस याचिका के पीछे आरटीआई से हासिल हुए आंकड़ों का हवाला दिया, जिसमें इलेक्टोरल बॉन्ड्स के चलते गैरकानूनी बिक्री की बात कही गई थी। एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स का इस मामले में कहना है कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स के मार्फत राजनीतिक दलों को असीमित चंदा हासिल करने का जरिया मिल जाता है। इसके अलावा इस तरह के सिस्टम से विदेशी कंपनियों को भी दान करने को बढ़ावा मिलता है।
आपको बता दें कि इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम की घोषणा सरकार ने 2018 में की थी। यह एक बैंकिंग इंस्ट्रूमेंट बेयरर है, जिसके ज़रिए राजनीतिक दलों को चंदा दिया जा सकता है। लेकिन इसके लिए राजनीतिक दल को जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में पंजीकृत होना ज़रूरी है। इसके साथ ही दूसरी शर्त यह है कि उस पार्टी ने पिछले आम चुनाव या विधानसभा चुनाव में कम से कम एक फ़ीसदी वोट ज़रूर पाए हों। किसी भी इलेक्टोरल बॉन्ड की वैधता उसके जारी होने के पंद्रह दिनों तक रहती है। इलेक्टोरल बॉन्ड को एसबीआई की कुछ चुनिंदा शाखाओं से ही खरीदा जा सकता है। इन बॉन्ड्स को एक हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, दस लाख और एक करोड़ के मूल्य वर्ग में ही जारी किया जा सकता है। हाल ही में ओसीआई यानी overseas citizen of India card के लिए एक अधिसूचना जारी की गई। इसके मुताबिक अब ओसीआई कार्ड धारक भारतीय मूल के लोगों और भारतीय प्रवासी को अपने एक्सपायर्ड पासपोर्ट को भारत यात्रा के दौरान लाने की आवश्यकता नहीं है। दरअसल ओसीआई कार्ड के साथ पुराने और नए पासपोर्ट ले जाने की आवश्यकता को समाप्त किया गया है। यह पहली बार है कि विदेश में रहने वाले भारतीयों के लिए ओसीआई कार्ड के साथ नए और पुराने पासपोर्ट ले जाने के लिए दिशा निर्देशों में ढील दी गई है। ओसीआई कार्ड वैश्विक स्तर पर भारतीय मूल के लोगों को जारी किया जाता है। यह कार्ड उन्हें भारत के नागरिकों के बराबर लगभग सभी विशेषाधिकार प्रदान करता है। हालाँकि उन्हें मतदान का अधिकार, सरकारी सेवा में नियुक्ति और कृषि भूमि खरीदने सरीखे मुद्दों में कोई अधिकार नहीं होता। ओसीआई कार्ड उन्हें भारत की वीज़ा मुक्त यात्रा प्रदान करता है। ओसीआई कार्ड धारक भारतीय मूल के विदेशी नागरिकों को भारत में कई बार आने जाने की अनुमति होती है। हाल के दिनों में चुनावी सरगर्मियों के बीच संविधान का अनुच्छेद 244 ए फिर से चर्चा में रहा। असम के दीमा हसाओ, कार्बी आंगलोंग और पश्चिमी कार्बी आंगलोंग के पहाड़ी जिलों के क्षेत्रों के लिए इसे लागू करने का मुद्दा आया। आपको बता दें कि अनुच्छेद 244 ए असम के भीतर कुछ आदिवासी क्षेत्रों में एक स्वायत्त राज्य के निर्माण की अनुमति देता है। इसे उन्नीस सौ उनहत्तर में संविधान में शामिल किया गया। इसमें इन क्षेत्रों में एक विधानमंडल और एक मंत्रिपरिषद को बनाने का प्रावधान है। दरअसल वर्तमान में असम में दीमा हसाओ, कार्बी आंगलोंग, पश्चिमी कार्बी आंगलोंग और बोडो प्रादेशिक क्षेत्र के पहाड़ी जिले छठी अनुसूची के तहत आते हैं, जबकि आदिवासी क्षेत्रों में अधिक स्वायत्त शक्तियों के लिए अनुच्छेद 244 ए को लागू करने की मांग की जा रही है, क्योंकि इस अनुच्छेद के द्वारा इन क्षेत्रों को कानून और व्यवस्था पर नियंत्रण की शक्ति भी दी जाती है, जबकि छठी अनुसूची के तहत स्वायत्त परिषद के पास कानून व्यवस्था का अधिकार क्षेत्र नहीं है। गौरतलब है कि संविधान की छठी अनुसूची में एक विशेष प्रावधान है। ये प्रावधान पूर्वोत्तर के कुछ आदिवासी क्षेत्रों में अधिक से अधिक राजनीतिक स्वायत्तता और विकेंद्रीकृत शासन की अनुमति देता है। इसमें निर्वाचित प्रतिनिधियों द्वारा प्रशासित स्वायत्त परिषदों के माध्यम से विकेंद्रीकरण को बढ़ावा दिया जाता है। संविधान की छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम को शामिल किया गया है।
केंद्रीय सूचना आयोग की वार्षिक रिपोर्ट के मुताबिक केंद्र ने वर्ष 2019-20 में सूचना का अधिकार के तहत आए कुल आवेदनों में से महज चार दशमलव तीन फीसदी को अस्वीकार किया है। यह अब तक की सबसे कम दर है। इससे पहले अस्वीकृति दर 2005-6 में तेरह दशमलव नौ फीसदी और वर्ष 2014-15 में आठ दशमलव चार फीसदी थी। बहरहाल रिपोर्ट डेटा के विश्लेषण से पता चलता है कि लगभग 40 फीसदी अस्वीकृति का कोई वैध कारण नहीं बताया गया। इनमें 90 फीसदी नामंजूरी प्रधानमंत्री कार्यालय द्वारा की गई। 2019-20 में हुई अड़तीस दशमलव सात फीसदी अस्वीकृतियों को अन्य श्रेणी के तहत रखा गया है। अकेले वित्त मंत्रालय ने वाजिब कारण बताए बिना कुल आरटीआई आवेदनों का 40 फीसदी खारिज कर दिया। दरअसल आरटीआई एक्ट सार्वजनिक प्राधिकरणों को कई आधारों पर आरटीआई के अनुरोधों को अस्वीकार करने की अनुमति देता है। इनमें जीवन और सुरक्षा तक खतरे में पड़ने से लेकर व्यक्तिगत जानकारी, कैबिनेट पत्र, विदेशी सरकार, कॉपीराइट या संप्रभुता, सुरक्षा और खुफिया मामले तक शामिल है। सार्वजनिक प्राधिकरणों से उम्मीद की जाती है कि वे छूट का आह्वान करने के लिए अधिनियम के संबंधित खंड का हवाला दें, लेकिन कई मामलों में इसकी कमी पाई गई है। आईयूसीएन यानी International Union for Conservation of Nature ने अफ्रीकी वन हाथियों को गंभीर संकटाग्रस्त घोषित किया है। वहीं अफ्रीकी सवाना के हाथियों को संकटाग्रस्त बताया है। अवैध शिकार और आवास नष्ट होने को इसका कारण बताया गया है। इससे पहले इन दोनों हाथी प्रजातियों को सुभेद्य यानी वल्नरेबल की श्रेणी में रखा गया था। अब तक अफ्रीकी हाथियों को एक ही प्रजाति के रूप में माना जाता था, लेकिन यह पहली बार है जब आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इनका दो अलग-अलग प्रजातियों के रूप में मूल्यांकन किया गया है। आईयूसीएन के मुताबिक अफ्रीकी वन हाथियों की आबादी में पिछले इकतीस सालों में छियासी फीसदी की कमी आई है, जबकि सवाना के हाथियों की संख्या पिछले पचास सालों में साठ फीसदी घट गई है। आईयूसीएन के मुताबिक 2011 में शिकार में वृद्धि के कारण दोनों प्रजातियों को 2008 के बाद तेज गिरावट का सामना करना पड़ा था, लेकिन अब कृषि और अन्य भूमि उपयोगों के लिए उनके आवासों में हो रही कमी एक बड़ी चुनौती के रूप में सामने आ रही है। आपको बता दें कि अफ्रीकी हाथी पृथ्वी पर सबसे बड़े भू जानवर हैं। ये एशियाई हाथियों से थोड़े बड़े आकार के होते हैं। ऐसे क्षेत्र जहां सरकारों ने सामूहिक रूप से भूमि अधिकारों को औपचारिक रूप से मान्यता दी है, उन स्वदेशी और आदिवासी क्षेत्रों में वनों की कटाई की दर काफी कम है। संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन और Fund for the Development of Indigenous Peoples of Latin America and the Caribbean FILAC ने अपनी एक रिपोर्ट में यह बात कही है। Forest governance by indigenous and tribal peoples नामक इस रिपोर्ट की माने तो वनों की कटाई और वन क्षरण के चलते अमेजन बेसिन के स्वदेशी और आदिवासी प्रदेशों में 2003 से 2016 के बीच हर साल औसतन शून्य दशमलव एक सात फीसदी संग्रहित कार्बन नष्ट हो गया।
इसके उलट स्वदेशी प्रदेशों और संरक्षित क्षेत्रों के बाहर के जंगलों में हर साल शून्य दशमलव पाँच तीन फीसदी की गिरावट आई, जो कि स्वदेशी प्रदेशों की तुलना में शून्य दशमलव तीन छह फीसदी ज्यादा है। इन क्षेत्रों में व्यक्ति के अधिकारों की सुरक्षा में सुधार कार्बन उत्सर्जन को कम करने का एक कुशल और किफायती तरीका है। अध्ययन के मुताबिक इन क्षेत्रों के मूल व्यक्ति पौधे लगाने, चयनात्मक कटाई और पुनः वनारोपण जैसे वन प्रबंधन का अनुसरण करते हैं। यह कार्बन उत्सर्जन को कम करने का एक किफायती तरीका है। रिपोर्ट के मुताबिक सांस्कृतिक, भौगोलिक, आर्थिक और राजनीतिक परिस्थितियां कुछ ऐसे कारक हैं जो वनों के संरक्षण को प्रभावित करते हैं। बीते दिनों न्यूजीलैंड ने गर्भपात शोक अवकाश कानून पारित किया। ऐसा करने वाला न्यूजीलैंड दुनिया का दूसरा देश बन गया। इस कानून के मुताबिक महिलाओं और उनके पार्टनर को गर्भपात और स्टिल बर्थ यानी मृत बच्चा पैदा होने की स्थिति में वैतनिक अवकाश दिया जाएगा। ऐसे स्थिति में कर्मचारियों को तीन दिन का वैतनिक अवकाश मिलेगा, जिससे सिक लीव में नहीं जोड़ा जाएगा। भारत ऐसे वैतनिक अवकाश लाने वाला पहला देश है। न्यूजीलैंड की संसद ने इस प्रस्ताव को सर्वसम्मति से पारित किया। ये छुट्टियां ऐसे माता-पिता को भी मिलेंगी जो एडॉप्शन या सरोगेसी के माध्यम से बच्चा प्राप्त करना चाहते हैं। एक अनुमान के मुताबिक न्यूजीलैंड में हर चार में से एक महिला को गर्भपात की स्थिति से गुजरना पड़ता है। आपको बता दें कि न्यूजीलैंड महिलाओं के मामले में प्रगतिशील सोच रखने वाले देशों में से एक है। न्यूजीलैंड ही पहला देश है जिसने महिलाओं को मतदान का अधिकार दिया था। अभी पिछले साल ही न्यूजीलैंड ने गर्भपात को अपराध की श्रेणी से भी हटा दिया है। हाल ही में हुए एक नए अध्ययन के मुताबिक अल्ट्रा फाइन प्लास्टिक कण एंटीबायोटिक प्रतिरोधी बैक्टीरिया और रोग जनकों के केंद्र बनते जा रहे हैं। इस रिसर्च को journal of hazard material letters में प्रकाशित किया गया है। शोध में देखा गया कि अपशिष्ट जल उपचार संयंत्रों में माइक्रोप्लास्टिक्स की सतह पर एक पतली परत या बायोफिल्म का निर्माण होता जा रहा है। पांच मिलीमीटर से कम लंबाई वाले प्लास्टिक के कण माइक्रोप्लास्टिक्स होते हैं। ये परत बैक्टीरिया और एंटीबायोटिक कचरे को एक दूसरे से जुड़ने का मौका देती है। शोध के मुताबिक इन संयंत्रों में माइक्रोप्लास्टिक बायोफिल्म पर मिले बैक्टीरिया के कुछ स्ट्रेन्स की एंटीबायोटिक प्रतिरोधक की क्षमता तीस गुना तक बढ़ गई है। दरअसल ये संयंत्र इनके लिए हॉटस्पॉट बनते जा रहे हैं। इससे जलीय पारितंत्र को जोखिम हो सकता है। साथ ही अगर ये जल उपचार प्रक्रिया से होते हुए बाहर शुद्ध जल में चले जाते हैं तो मानव स्वास्थ्य पर भी प्रतिकूल प्रभाव डाल सकते हैं। हाल ही में हुए एक पुरातत्व सर्वेक्षण से पता चला है कि उत्तराखंड के गढ़वाल हिमालय में ज्यादातर मध्ययुगीन किले रणनीतिक रूप से क्लस्टर बनाने के लिए बनाए गए थे। कई किलों के इन नेटवर्क ने तत्कालीन शासकों को दुश्मन के हमले के समय धुआं और आग का उपयोग करके आसानी से सूचना संकेतों के प्रसार करने में सक्षम बनाया।
Journal of Cambridge University Press और रिसर्च हाइलाइट्स में यह अध्ययन प्रकाशित हुआ है। इसमें परिकल्पना की गई है कि इन किलों का निर्माण कत्यूरी राजवंश के पतन के दौरान या बाद में आठवीं और बारहवीं शताब्दी के बीच किया गया था। अध्ययन में पता चला है कि गढ़वाल हिमालय के उत्तर, पूर्व और दक्षिणी क्षेत्र में फैले एक सौ तिरानवे स्थलों की पहचान की गई है, जिनमें गढ़वाल के किलों और दुर्गों के खंडहर शामिल हैं। यह अपनी तरह का पहला डेटाबेस है। कुल 36 बड़े और 12 विशेष किले समूहों की पहचान की गई है। शोध के मुताबिक अभी भी बहुत ही कम पुरातात्विक या ऐतिहासिक साक्ष्य हैं जिनसे पता चलता है कि किस वंश ने गढ़वाल हिमालय में इन किलों पर शासन किया और बनाया। लेकिन कार्बन डेटिंग प्रक्रिया के परिणामों से पता चला है कि इन किलों का निर्माण आठवीं शताब्दी ईस्वी के आसपास शुरू हुआ होगा। चलिए अब जल्दी से डालते हैं मैप वाले सेक्शन पर एक नजर।
मैप सेक्शन में आपका स्वागत है। प्रिय व्यूअर्स, पिछले बुलेटिन में हमने आपसे तंजानिया की नवनियुक्त राष्ट्रपति का नाम कमेंट में बताने को कहा था। आपको बता दें कि पूर्व राष्ट्रपति जॉन मगुफुली की मृत्यु के बाद सामिया सुलुहू हसन ने नए राष्ट्रपति के तौर पर शपथ ली है। तो आइए तंजानिया के मानचित्र पर एक नजर डालते हैं। तंजानिया एक पूर्वी अफ्रीकी देश है। यह देश पूरी तरह पूर्वी और दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। डोडोमा इसकी राजधानी है और दार एस सलाम इसके बड़े शहरों में से एक है। इसके अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें तो यह उत्तर में युगांडा और विक्टोरिया झील, उत्तर और उत्तर पूर्व में केन्या, पूर्व में हिंद महासागर, दक्षिण में मोजाम्बिक, मलावी और मलावी या न्यासा झील से दक्षिण पश्चिम में जाम्बिया, पश्चिम में लेक टांगानिका, बुरुंडी और उत्तर पश्चिम में रवांडा से सीमा साझा करता है। किलिमंजारो पूर्वोत्तर तंजानिया में अवस्थित है। यह अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी है। यहाँ के अपवाह तंत्र की बात करें तो यह देश लगभग पूरी तरह बड़ी-बड़ी झीलों पर आधारित है। इनमें शामिल है विक्टोरिया झील, टांगानिका झील, रुकवा झील, मलावी झील आदि। विक्टोरिया झील की बात करें तो यह अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है। यह मीठे पानी की झील है और यह नीले अपवाह तंत्र के जलाशयों में शामिल है। यह युगांडा, केन्या और तंजानिया से घिरी हुई है।
टांगानिका झील की बात करें तो यह भी मीठे पानी की झील है। यह विश्व की सबसे लंबी मीठे पानी की झील है। इसके अलावा रूस की बैकाल झील के बाद यह सबसे गहरी झील भी है। यह Burundi, Democratic Republic of Congo, Zambia और तंजानिया से घिरी हुई है। आइए तंजानिया की जलवायु के बारे में बात करते हैं। तंजानिया को जलवायु के आधार पर चार क्षेत्रों में बांटा जा सकता है। पहला क्षेत्र है हिंद महासागर अपतटीय क्षेत्र से सटी हुई आर्द्र और उष्ण निम्न भूमि। दूसरी है वृहद केंद्रीय पठार के शुष्क क्षेत्र, उत्तर का वृहद झील क्षेत्र और उच्च आंतरिक पर्वतीय भूमि। हाल ही में सुर्खियों में स्वेज नहर की ब्लॉकेज की खबरें आ रही हैं, इसलिए अगले बुलेटिन में हम स्वेज नहर को कवर करेंगे। आपको इसके उत्तरी और दक्षिणी बिंदुओं के नाम बताने हैं।
तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। खबरों को विस्तार से पढ़ने के लिए विजिट कीजिए www.drishtiias.com पर। साथ ही Drishti IAS के हिंदी और अंग्रेजी यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। लेकिन चलते चलते डालते हैं कुछ छोटी मगर जरूरी खबरों पर नजर।
केंद्रीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस तथा इस्पात मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने हाल ही में अमेरिका की नई ऊर्जा मंत्री जेनिफर ग्रैनहोम के साथ बातचीत की। दोनों नेता भारत अमेरिकी कूटनीतिक ऊर्जा सहयोग को नया स्वरूप देने पर सहमत हुए। वे प्रौद्योगिकी हस्तांतरण के जरिए और उन्नत स्वच्छ ऊर्जा अनुसंधान में साझेदारी के तहत संयुक्त शोध एवं अनुसंधान को बढ़ावा देने और स्वच्छ ऊर्जा क्षेत्र पर भी राजी हुए। हाल ही में नई दिल्ली में भारत के पहले इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन किया गया। इस पार्क का उद्घाटन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और कोरिया गणराज्य के रक्षा मंत्री सुह वूक ने संयुक्त रूप से किया। इस पार्क को 1950-53 में कोरियाई युद्ध में भारत के योगदान के स्मारक के तौर पर स्थापित किया गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने विश्व टीकाकरण एवं लॉजिस्टिक सम्मेलन के अंतर्गत टीका उत्पादन और एशिया में वितरण विषय पर एक वर्चुअल बैठक को संबोधित किया। इस वर्चुअल बैठक में दुनिया भर के तकरीबन 1000 प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया। इस मौके पर विश्व आपूर्ति श्रृंखला के सामने मौजूद चुनौतियों को दूर करने पर चर्चा की गई। भारत के समुद्र तटीय क्षेत्रों में हाल ही में दो नई लाल समुद्री शैवाल प्रजातियों की खोज की गई है। इन दोनों का नाम हाइपिना इंडिका और हाइपिना बुलाटा है। इंडिका की खोज तमिलनाडु स्थित कन्याकुमारी और गुजरात के सोमनाथ पठान और शिवराजपुर में की गई, जबकि हाइपिना बुलाटा की खोज कन्याकुमारी और दमन एवं दीव द्वीप में की गई थी।
नासा ने हाल ही में कहा है कि उसने अब तक के सबसे बड़े रिफ्लेक्टर एंटीना से लैस एक पृथ्वी उपग्रह लॉन्च किया है। यह उपग्रह लोगों को जलवायु परिवर्तन के बारे में अधिक जानकारी देने और आपदा प्रबंधन में मदद करने के लिए तैयार है। गौरतलब है कि नासा और इसरो के संयुक्त मिशन NISAR में जलवायु परिवर्तन का अध्ययन करने की क्षमता है। आपको बता दें कि यह NISAR नासा इसरो सार का संक्षिप्त रूप है। यहाँ सार यानी एस ए आर का अर्थ सिंथेटिक अपर्चर रडार है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने production linked incentive scheme for food processing industry यानी P L I S F P I को मंजूरी दे दी। इस योजना में 10,900 करोड़ रुपए का प्रावधान है। इसका मकसद देश को वैश्विक स्तर पर खाद्य विनिर्माण क्षेत्र में अग्रणी स्थान पर लाना है और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भारतीय खाद्य उत्पादों के ब्रांड्स को बढ़ावा देना है। गांवों में ग्रामीण पेयजल आपूर्ति प्रणाली की निगरानी के लिए जल शक्ति मंत्रालय अब डिजिटल तरीकों का इस्तेमाल करने जा रहा है। खबर के मुताबिक 6 लाख से अधिक गांवों में JAL JEEVAN MISSION के कार्यान्वयन की प्रभावी निगरानी के लिए सेंसर आधारित इंटरनेट ऑफ थिंग्स उपकरण का इस्तेमाल करने का फैसला लिया गया है। इसके लिए राष्ट्रीय JAL JEEVAN MISSION ने टाटा कम्युनिटी इनिशिएटिव ट्रस्ट और टाटा ट्रस्ट के साथ मिलकर 5 राज्यों उत्तराखंड, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और हिमाचल प्रदेश के गांवों में पायलट प्रोजेक्ट्स पूरे किए। मध्य प्रदेश के खजुराहो में हाल ही में महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया गया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने इसका उद्घाटन किया। यह देश के 19 चिन्हित प्रतिष्ठित पर्यटक स्थलों में से एक है। बुंदेलखंड के राजा महाराजा छत्रसाल के नाम पर स्थापित इस कन्वेंशन सेंटर को केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय की स्वदेश दर्शन योजना के तहत बनाया गया है। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर की मौजूदगी में राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के तहत शहर केंद्रित कार्य योजनाओं के कार्यान्वयन के मकसद से चिन्हित किए गए 132 शहरों के लिए समझौता ज्ञापन पर दस्तखत हुए। ये समझौते राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड्स, शहरी स्थानीय निकायों और प्रतिष्ठित संस्थानों के बीच हुए हैं। इसका मकसद स्वच्छ भारत स्वच्छ वायु के विजन पर जोर देना है। डीआरडीओ ने सैनिकों के लिए हल्की बुलेट प्रूफ जैकेट निर्मित की है। इस जैकेट का निर्माण डीआरडीओ की कानपुर स्थित एक प्रयोगशाला, रक्षा सामग्री भंडार और अनुसंधान एवं विकास अनुप्रयोग यानी डीएमएसआरडीई ने किया है। 9 किलोग्राम की इस फ्रंट हार्ड आर्मर पैनल यानी एफएचएपी जैकेट का परीक्षण terminal ballistics research laboratory Chandigarh में किया गया। चूँकि सैनिकों को विषम परिस्थितियों में जीवन जीने के लिए कम वजन वहन करना होता है, ऐसे में यह जैकेट भारतीय सेना की क्वालिटेटिव जरूरतों को पूरा करेगी।
बांग्लादेश में शांतिर ओग्रोसेना 2021 नामक एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास का आयोजन किया जाएगा। यह आयोजन बांग्लादेश के राष्ट्रपिता बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान की जन्म शताब्दी के उपलक्ष्य में किया जाएगा। साथ ही यह सैन्य अभ्यास बांग्लादेश की आज़ादी के 50 साल पूरे होने का प्रतीक भी है। इस सैन्य अभ्यास का विषय रोबस्ट पीस कीपिंग ऑपरेशंस है। भारतीय सेना की टुकड़ी 4 से 12 अप्रैल तक रॉयल भूटान आर्मी, श्रीलंकाई सेना और बांग्लादेश सेना की टुकड़ी के साथ होने वाले अभ्यास में भाग लेगी। हाल ही में रूसी वैज्ञानिकों ने बैकाल झील में दुनिया के सबसे बड़े अंडर वाटर न्यूट्रिनो टेलीस्कोप्स को लॉन्च किया है। इस टेलीस्कोप का नाम बैकाल जीवीडी यानी गीगाटन वॉल्यूम डिटेक्टर रखा गया है। साइबेरिया में स्थित बैकाल झील दुनिया की सबसे गहरी झील है। इस झील में टेलीस्कोप का निर्माण 2016 में शुरू किया गया था। बैकाल जीवीडी दुनिया के तीन सबसे बड़े न्यूट्रिनो डिटेक्टरों में से एक है। अन्य दो न्यूट्रिनो डिटेक्टर है साउथ पोल में आइस क्यूब और भूमध्य सागर में एंटारेस।
हमारी टीम कोशिश करती है कि आपको दी गई खबरों में एक भी गलती ना हो, लेकिन यदि किसी सोर्स या ह्यूमन एरर की वजह से ऐसी गलती हो जाती है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में उस गलती को सुधार कर पिन कर दिया जाता है और यह आपको कमेंट बॉक्स में सबसे ऊपर दिखाई देता है।